जी, अब हम इस लेक्चर के अंदर देखेंगे कि cross validation को हम फर्दर किस तरीके से प्लॉट कर सकते हैं। अगर आप गौर करें तो ये स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे हम प्लॉट करेंगे अपनी k fold cross validation को। यहाँ पे हमने नमपाई को बुला लिया, मैटप्लॉटलिब को बुला लिया, लोड आयरस का डेटा सेट कर लिया, cross validation स्कोर को यहाँ पे लिया और हमारे पास डिसीजन ट्री क्लासीफायर के थ्रू हम इस पर काम करेंगे, ठीक है। सो आयरस का डेटा आया, एक्स वाई के अंदर हमने इसको डिफाइन कर लिया, डिफाइन डिसीजन ट्री क्लासीफायर हमने यहाँ पे कर दिया। स्कोर्स हमने एट फोल्ड के लेने हैं, यानी कि k is equal to five नहीं, इस दफ़ा k is equal to eight कर लेंगे। अब करने के बाद हमने क्या करना है, जितना भी हमारे पास प्लॉट आया है इसको स्कोर्स को ब्लू कलर के साथ लाइन डैश या मार्कर के साथ हम इसको प्लॉट कर लेंगे using Plotly and it will look like somehow this. अब यहाँ पे अगर आप गौर करें, यहाँ पे आपको फोल्ड नंबर भी नज़र आ रहे हैं और हर किसी की एक्यूरेसी भी नज़र आ रही है। सो यूजुअली पहले फोल्ड की एक्यूरेसी इतनी थी, दूसरे की इतनी, तीसरे की इतनी, चौथे की इतनी, पांचवें की इतनी, छठे की इतनी, सातवें की इतनी और आठवें की इतनी। और जब इन सभी को आप एवरेज करते हैं तो आपके पास फाइनल cross validation की एक्यूरेसी आ जाती है। ये सारे का सारा कोड आपको मिल जाएगा and this is how we do this cross validation, k fold cross validation, and it's very popular among machine learning engineers. इसकी रीज़न क्या है, क्योंकि ये वाली cross validation टेक्निक हमें अच्छे से मॉडल की परफॉर्मेंस को एवेलुएट करने में हेल्प आउट करती है। यहाँ तक के लिए इतना ही। एक चीज़ मैं यहाँ पे सिर्फ ऐड करूँगा कि जो हमने पिछले लेक्चर के अंदर अगर आप गौर करें हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग के through grid search cross validation की थी, ये भी cross validation टेक्निक है कि आप क्या करते हैं, डिफरेंट किस्म के हाइपर पैरामीटर्स देते हैं और क्रॉस करके हर किसी हाइपर पैरामीटर के कम्बिनेशन की आपके पास जो वैलिडेशन टेक्निक्स है वो आ जाती है। और साथ ही हमने यहाँ पे डिफरेंट डेटा सेट के ऊपर भी इस चीज़ को यूज़ किया। अगर आप देखें तो यहाँ पे grid dot fit X Y हमने कर लिया था and that's how we also define the cross validation here. तो हमने यहाँ पे भी cross validation के फोल्ड्स बताए थे, जिसकी वजह से हमें पता चल गया कि कौन सा बेस्ट मॉडल हमारे पास विद बेस्ट पैरामीटर आता है। सो cross validation और hyper parameter tuning side by side जाती है। इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि जब आप cross validation को देखें साथ में हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग को ज़रूर देखें। इसी के साथ ही अगर आपने लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, do it and see you in the next lecture. Take care, अल्लाह हाफिज़।